हेलो फ्रेंड्स, गणित यानी Mathematics में हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को बनाता हूँ जो क्वेश्चन नंबर वन है। किसी तार को एक वर्ग के आकार में मोड़ने पर 121 सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल वाला क्षेत्र घेरा जाता है। यदि उसी तार को एक वृत्त के आकार में मोड़ा जाए तो वृत्त का क्षेत्रफल होगा। क्या होगा? ऑप्शन दिया हुआ एक सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सौ बावन सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सौ उनसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। पाई बराबर बाईस बटे सात लेना है आपको, ये ध्यान रखना है। तो इसको सबसे पहले कैसे बनाते हैं इसको देखते हैं। तो ये जो तार है, मान लेते हैं हम लोग ये एक तार है, इसको हम लोगों को क्या करना है, वर्ग में मोड़ना है, यानी वर्ग यानी कि जिसका चारों भुजाएं बराबर होता है ये, तो ये वर्ग हो गया। और इसका जो है क्षेत्रफल दिया गया है 121 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी वर्ग का जो क्षेत्रफल दिया हुआ, वर्ग का जो क्षेत्रफल हुआ 121 सेंटीमीटर। और हम लोगों को पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, यानी कि ये भुजा स्क्वायर होता है, ये 121। तो यहाँ से हम लोग भुजा बराबर निकाल सकते हैं 121 का रूट यानी कि 11 हो जाएगा। ये हमारा हो गया भुजा, यानी कि ए, इसको हम लोग कह सकते हैं ए वाला है तो। और उस तार को एक वृत्त के आकार में मोड़ा जाए कर रहा है, यानी कि यह जो तार है ये पहले हम लोगों ने इसको वर्ग के रूप में मोड़ दिया है, तो ये भी हम लोगों का वर्ग बन गया है। लेकिन इसको हम लोग क्या करना है, इसको हम लोगों को वर्ग बनाना है इस प्रकार से, यानी कि हम लोग अगर इस वर्ग का परिमाप निकालेंगे तो वही इस वृत्त का परिधि होगा। तो हम लोगों को अब इस वर्ग का जो है परिमाप निकालते हैं, तो इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, वर्ग का परिमाप ये हो गया हम लोगों का चार गुना भुजा होता है, हम लोगों को मालूम है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि भुजा का जो है ये हमारा ग्यारह आया है, तो हम लोग चार गुना ग्यारह करेंगे तो ये हम लोगों का फोर्टी फोर सेंटीमीटर का ये हमारा परिमाप हो गया। अब ये जो फोर्टी फोर सेंटीमीटर होगा यही इस वर्ग यानी कि इस वृत्त का परिमाप या परिधि होगा। तो अब हम लोग जानते हैं कि ये जो है वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि ये क्या होता है, तो ये होता है हमारा टू पाई आर. और ये जो टू पाई आर है वही इस फोर्टी फोर के बराबर है। तो यहाँ पे forty four equal to two pi और आर लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे। अब इसको जो है सॉल्व कर लेते हैं, चौवालीस बराबर दो गुना ये बाईस बटा सात लेने के लिए कहा गया है। अब हम लोग को यहाँ से आर फाइंड कर लेना है, यानी कि ये किस प्रकार से अगर आर है तो, तो ये इस प्रकार से बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस के साथ ये कट जाएगा, तो हम लोगों का आर बराबर जो वो सात सेंटीमीटर निकल गया है। अब इस वृत्त का क्षेत्रफल कर रहा है और हमें पता है कि वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है, वृत्त का क्षेत्रफल वह होता है पाई आर स्क्वायर. तो हम लोग यहाँ पे साफ साफ बाईस बटा सात लिख लेंगे, आर का है सेवन इंटू सेवन, ये काट देंगे हम लोग इसको, तो ये हम लोगों का हो जाएगा वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही हमारा वृत्त का क्षेत्रफल है, यहाँ पे निकालने के लिए ऑप्शन नंबर आप यहाँ देख सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर, यही है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं।
तीन घोड़ों में से प्रत्येक को एक सात मीटर लंबी रस्सी के द्वारा बीस मीटर, तीस मीटर और चालीस मीटर भुजाओं वाले त्रिभुजाकार भूखंड के एक एक कोने पर खूंटे से बांधा गया है। भूखंड के उस क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा जहां पर तीनों घोड़े चढ़ सकते हैं? पाई बराबर बाईस बटा सात लेना है। ऑप्शन आपके पास में seventy seven by three metre square, seventy five metre square, seventy seven metre square और डी है अपना एट्टी मीटर स्क्वायर। तो इसको कैसे सोल्व करते हैं ये देखते हैं। तो यहाँ पे जो त्रिभुजाकार भूखंड का है तो हम लोगों को सबसे पहले त्रिभुजाकार एक भूखंड बना लेते हैं। मान लेते हैं यही है वो त्रिभुजाकार भूखंड है। यहाँ पर ये मान लेते हैं बीस मीटर है, ये तीस मीटर है और ये चालीस मीटर है। और इनके बीच का जो एंगल है वो हम लोग इसको थीटा वन, थीटा टू और इसको थीटा थ्री मान लेते हैं। और यहाँ पर जो है सात मीटर लंबी रस्सी, यानी कि हर कोने से सात सात मीटर की एक लंबी रस्सी होगी। मान लेते हैं यहाँ से यहाँ सात मीटर है तो इसको अगर इस पर घुमाते हैं तो यहाँ भी सात मीटर और इधर से भी सात मीटर हो जाएगा। यहाँ से भी देखते हैं सात मीटर, तो यहाँ मान लेते हैं इसको इस प्रकार से घुमाते हैं तो इधर भी सात मीटर और इधर भी सात मीटर। उसी प्रकार इधर भी करते हैं तो ऐसे हो गया, ये सात मीटर हो गया और यहाँ भी सात मीटर हो गया। अब यहाँ से देख रहे हैं कि यही वाला जो इलाका है, यानी कि इस प्रकार से और यहाँ से भी ऐसे और यहाँ से भी हम लोग इससे देखते हैं तो यही जो इलाका हो गया, ये जो मैंने काला कर दिया है, इसी इलाके में तीनों घोड़े चढ़ सकते हैं। तो ये क्या होता है हमारा, ये होता है हमारा त्रिज्यखंड। ये क्या होता है, त्रिज्यखंड। इसके बारे में मैंने बता चुका हूँ, तो आप लोग पिछली वीडियो में जा कर के देख सकते हैं, मैथ्स वाले प्लेलिस्ट में आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये जो तीन त्रिज्यखंड हो गया और उसकी जो लंबाई भी दिया हुआ है सात मीटर करके है और थीटा वन, थीटा टू और थीटा थ्री है, ये मैंने आप लोग को बता दिया। तो यहाँ पर जो है तीनों त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होने से ही आपका उस क्षेत्र का क्षेत्रफल हो जाएगा जहाँ पर तीनों घोड़े चढ़ सकते हैं। तो तीनों का जो हो गया अपना त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, आप लोगों को पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है थीटा बट्टा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, ये होता है एक त्रिज्यखंड का। लेकिन यहाँ पे तीन तीन है तो इसको हम लोग अलग अलग लिखते हैं सबको। तो सबसे पहले होता है थीटा वन बट्टा three sixty into pi r square plus theta two divide by three sixty into pi r square plus theta three बट्टा three sixty into pi r square, ये हो जाएगा। तो हमारा सारा एरिया निकल जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे ये, ये और ये, यानी पाई आर स्क्वायर जो है कॉमन है और थ्री सिक्सटी भी कॉमन है, तो हम इसको पाई आर स्क्वायर बटा थ्री सिक्सटी कॉमन निकाल सकते हैं। और यहाँ पे हमारा हो जाएगा theta one plus theta two plus theta three ऊपर में रह जाएगा। इसको सोल्व करते हैं तो पाई बराबर बाईस बटा सात लेना है, साथ ही साथ आर का जो वैल्यू है वो कितना है, तो आर हर हमेशा सात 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 होगा, ये सात गुना सात हो जाएगा। और ये जो थ्री सिक्सटी है वो थ्री सिक्सटी हमारा नीचे रहेगा, ठीक है। और ये जो है थीटा वन, थीटा टू और थीटा थ्री ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा वन एट्टी हो जाएगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है, तीनों कोनों का, तीनों कोनों का योग होता है 180 डिग्री। तो यहाँ पे मैंने 180 डिग्री लिख दिया। अब इसको सिंपली से सॉल्व कर लेना है। ये काट दिए तो दो, इसको ग्यारह से काटेंगे तो हम लोग का कितना बच रहा है ऊपर में, 77 मीटर स्क्वायर। तो ये आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी में है इसका राइट आंसर। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा 77 मीटर। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि त्रिभुज के तीनों कोनों का योग 180 डिग्री होता है। साथ साथ त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है थीटा बटा तीन सौ साठ इंटू पाई स्क्वायर। और यहाँ पे तीन को निकालना था, यानी तीन त्रिज्यखंड था, तो तीनों को निकाल के हम लोगों ने इसका आंसर बना लिया था 77 मीटर स्क्वायर, ये इसका आंसर हो गया है। क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। किसी समकोण त्रिभुज की समकोण बनने वाली भुजाएँ पाँच अनुपात ग्यारह के सॉरी पाँच अनुपात बारह के अनुपात में यदि त्रिभुज का क्षेत्रफल 270 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो कर्ण की लंबाई होगी। ऑप्शन है आपका 39 सेंटीमीटर, 42 सेंटीमीटर, 45 सेंटीमीटर और 51 सेंटीमीटर। तो इसको हम लोग आसानी से इसको भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो है समकोण त्रिभुज का रहा है तो हम लोग सबसे पहले समकोण त्रिभुज का निर्माण करते हैं, बना लेते हैं इसको, जिसमें कि एक कोण 90 डिग्री है, ये आप लोगों को मालूम है। और ये कर्ण होता है, ये लंब होता है और ये आधार होता है, ये आप लोगों को अच्छे से पता होगा। तो आप लोग प्लेलिस्ट के जो है मैथ्स वाले वीडियो में जा कर के सारी चीज़ों को देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है समकोण बनाने वाली जो भुजाएं हैं, यानी कि ये और ये मिलकर समकोण बना रहे हैं, तो इसका जो अनुपात में दिया पाँच और बारह, मान लेते हैं ये पाँच है और ये बारह है, तो अनुपात में यानी कि इसको हम लोग एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं ये, तो ये हमारा जो कर्ण हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा, तो इसके साथ भी हमारा एक्स लगेगा क्योंकि अनुपात में दिया गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच बारह है, तो अगला जो होगा यानी कर्ण होगा वो कितना होगा, तो ये आप लोग ट्रिपलेट जानते होंगे, या तो फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रिपलेट। तो ट्रिपलेट में क्या होता है, पाँच बारह और तेरह का ट्रिपलेट बनता है, पाँच बारह और तेरह वाला। ये आप लोगों को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर पाँच बारह वाला है तो अगला वाला जो होगा सबसे बड़ी भुजा वह तेरह का ही यहाँ पर बनेगा, यानी इसका मल्टीपल भी हो सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाँच बारह दिया हुआ है तो अगला जो है तेरह ही होगा। अब यहाँ से तेरह का मल्टीपल को यहाँ पे देख सकते हैं ए बी सी और डी में, तो ये जो तेरह का मल्टीपल है वो किसमें है, वो केवल और केवल थर्टी नाइन में है। तो आप इसका सही उत्तर यहीं से कर सकते हैं, ट्रिपलेट के आधार पर भी थर्टी नाइन इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इसको मैं यहाँ पर आप लोगों को बना के दिखाता हूँ किस प्रकार से, जो ट्रिपलेट है वो आप लोगों को ध्यान रखना, पाँच पाँच बारह और तेरह का हमेशा बनता है समकोण त्रिभुज में। तो यहाँ पे ये कर्ण है, तो कर्ण का जो स्क्वायर होता है समकोण त्रिभुज में वो होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे पाँच एक्स का स्क्वायर मैं कर देता हूँ, यहाँ पे बारह एक्स का स्क्वायर मैं कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पच्चीस x square plus one forty four x square हो जाएगा। इसको अगर हम लोग जोड़ते हैं तो वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा। ये कर्ण स्क्वायर है, तो इसको हम लोग कर्ण को कर लिख देते हैं ऐसे, तो ये हमारा इधर होकर के रूट में चल जाएगा, तो कर्ण बराबर आ जाएगा हमारा तेरह एक्स।
ये हो गया हमारा तेरह एक्स, इसका जो होगा ये थर्टीन एक्स में आएगा। अब यहाँ पर त्रिभुज का क्षेत्रफल के हिसाब से आप जानते हैं, वहाँ से भी निकल जाएगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल ये दिया हुआ हम लोगों का 270 सेंटीमीटर स्क्वायर। त्रिभुज का क्षेत्रफल समकोण त्रिभुज है तो यहाँ पे हम लोग इसका करते हैं एक बट्टा दो गुना आधार कितना है तो आधार हमारा बारह एक्स है और ऊंचाई कितना है तो पाँच एक्स है, बराबर दो सौ सत्तर। ये हम लोग काट लेते हैं साफ साफ, छः आ जाएगा या थर्टी एक्स स्क्वायर बराबर हमारा हो जाएगा टू सेवेंटी, यानी कि यहाँ से हम लोग इसको काट सकते हैं तो एक्स स्क्वायर बराबर हो गया नाइन। तो यहाँ से एक्स बराबर अब हम लोग निकालते हैं यहाँ से एक्स बराबर नाइन का रूट, यानी कि हमारा थ्री आ जाएगा एक्स का वैल्यू। एक्स का वैल्यू हमारा थ्री आ गया। सिंपली हम लोग ये जो है हमारा कर्ण है तो यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो thirteen into x equal to thirteen into three बराबर थर्टी नाइन सेंटीमीटर। यही हमारा था आंसर, जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर भी बताया था कि थर्टी नाइन ही होगा इसका आंसर। तो ये जो ट्रिपलेट है इसके हिसाब से आप इसको आसानी से भी बना सकते हैं। तो यही था कर्ण की लंबाई निकालना, तो आप लोगों को मैंने बता दिया थर्टी नाइन किस प्रकार से आया और यहाँ से आप ट्रिपलेट से भी देख सकते हैं। तो ये आप लोगों को जो ट्रिपलेट है वो ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। तो उस समबाहु त्रिभुज जिसकी भुजा की लंबाई छः रूट थ्री सेंटीमीटर है के परिवृत्त की त्रिज्या की लंबाई कितनी होगी, यह कह रहा है। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए मान लेते हैं ये समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज, तो ये आपका सारे के सारे यानी तीनों भुजाएं बराबर होंगी। और इसका जो परिवृत्त कहा है तो यानी कि उसका शीर्ष को लेकर के एक वृत्त खींचा जाएगा इस प्रकार से, तो यह उसका परिवृत्त हो जाएगा। तो यहाँ से इसकी जो लंबाई होगी वो हमारा आर हो जाएगा, यहाँ से भी ये आर हो जाएगा और यहाँ से भी ये आर हो जाएगा, जो कि इसके जो शीर्ष है त्रिभुज का वहीं से होकर के गुजरेगा। तो यहाँ से हम लोग को इस आर की यानी इस आर की या इस आर की जो है लंबाई फाइंड करना, ऑप्शन आपका दिया हुआ है six root three, six centimetre, five point four centimetre, three root six centimetre दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी जो भुजा की लंबाई है यानी एक भुजा है वो सिक्स रूट थ्री है, यानी कि हमारा ये भी सिक्स रूट थ्री हो जाएगा, ये भी हमारा सिक्स रूट थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है परिवृत्त की त्रिज्या की लंबाई जो होती है वह क्या होती है, तो वो होता है आपका ए बटा रूट थ्री होता है ये। तो परिवृत्त की त्रिज्या जो होगा वो होता है हमारा एक ही बार में ए रूट थ्री सेंटीमीटर, और ए आप लोगों को पता है यहाँ पर, तो इसको साफ साफ इसको लिख देते हैं six root three divide by root three, तो ये आपका दोनों कट जाएगा, तो हमारा यहाँ से निकल जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। तो यही इसका हो गया परिवृत्त की त्रिज्या की लंबाई, जो कि ऑप्शन आप यहाँ देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर बी है इसका सही उत्तर। तो इसको इस प्रकार से बनाएंगे तो परिवृत्त जो होगा वह शीर्ष को छूते हुए एक वृत्त बनेगा। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। तो यदि किसी आयत की लंबाई को दस परसेंट अधिक तथा उसकी चौड़ाई को दस परसेंट कम कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, ये है। तो यहाँ पर ये एक आयत है मान लेते हैं, इसका जो लंबाई है ये और ये चौड़ाई है। तो इसमें जो है दस परसेंट का वृद्धि करना है और ये जो है चौड़ाई उसमें दस परसेंट का कमी करना है। तो इससे क्या होगा इसका क्षेत्रफल में, तो मैंने ऐसे आप लोगों को कैसे बनाना है इस प्रकार को बता चुका हूँ, तो आप लोग सारा के सारे मैथ्स वाले प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो इसको सिंपली सोल्व करना कैसे है, तो इसका ऑप्शन जो पहले देख लेते हैं, एक परसेंट कम हो जाएगा, एक परसेंट अधिक हो जाएगा, दो परसेंट कम हो जाएगा और अपरिवर्तित रहेगा। तो यहाँ पे इसको कैसे सोल्व करना है, तो यहाँ पे इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले जो वृद्धि होता है उसको टेन लिख लेंगे, फिर घट रहा है जो चौड़ाई में उसको हम लोग टेन लिख लेंगे, जो वैल्यू दिया रहेगा उसी को। उसके बाद में ये दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो ये क्या बनेगा, तो ये माइनस बनेगा, टेन इंटू टेन यानी लंबाई और चौड़ाई को मल्टीप्लाई कर लेंगे, साथ साथ नीचे में सौ हो जाएगा। तो ये सॉल्व कर लेंगे इसको, तो ये टेन प्लस में है, टेन माइनस में, ये तो हमारा कट जाएगा, ये हमारा इस प्रकार से ये भी कट जाएगा। अब ये तो पूरा ख़त्म हो गया है, यहाँ पे बचा कितना, एक। तो ये सामने देखेंगे यहाँ पे माइनस है, ये माइनस है, तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि एक परसेंट का कमी होगा, जो कि ऑप्शन आपका वन है। तो ये इसका आंसर है। अगर इसको आप इस प्रकार से नहीं बनाते हैं तो इसको कैसे बनाते हैं, तो प्रतिशत कमी जो होगा वो क्या होगा, एक्स स्क्वायर बटा हंड्रेड ये हो जाएगा। अब देखिए एक्स का वैल्यू कितना है, तो ये टेन है, यहाँ भी टेन है, तो टेन इंटू टेन हो जाएगा डिवाइड बाई हंड्रेड। तो इसको हम लोग सिंपली काट लेंगे, तो ये मल्टीप्लाई में है तो हमारा यहाँ पे एक निकल रहा है, तो ये एक परसेंट का है, ये भी कमी ही होगा। तो इस प्रकार से भी आप बना सकते हैं और इस प्रकार से भी बना सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को कैसे बनाना है ये पिछले वीडियोज़ में बता चुका हूँ, तो आप मैथ्स वाले वीडियो में सारी चीज़ें देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर छः को जो हम अभी यहाँ देख लेते हैं। सात वर्ष पूर्व ए तथा बी की आयु जो कि वर्षों में है चार अनुपात पाँच के अनुपात में थी तथा सात वर्ष के बाद वे पाँच अनुपात छः के अनुपात में होंगी, तो बी की वर्तमान आयु है ये है। ऑप्शन दिया हुआ आपका छप्पन वर्ष, तिरसठ वर्ष, सत्तर वर्ष और सतहत्तर वर्ष, ये है चार ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सात वर्ष पूर्व का बात कर रहा है और सात वर्ष के बाद का बात कर रहा है, यानी कि मान लेते हैं ये सात वर्ष पूर्व है, इस समय अनुपात कितना था, तो ये अनुपात है चार अनुपात पाँच है, ये अगर बी है, ये ए है तो ये बी है, तो यहाँ पर एक बार वर्तमान होगा और एक बार जो होगा सात वर्ष के बाद होगा, ये होगा। तो सात वर्ष के बाद भी दिया हुआ है यहाँ पे पाँच अनुपात छः दिया हुआ है। यहाँ पे आप इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको सबसे पहले देखेंगे, तो चार से पाँच जा रहा है या पाँच से छः जा रहा है, यानी कि इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो कितना का है, तो वो एक का डिफरेंस है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो यहीं से आपको आसानी से बन जाएगा। तो यहाँ पे वर्तमान में आने के लिए क्या करना होगा, ये सात वर्ष पूर्व था तो यहाँ सात वर्ष आने के लिए हम लोगों को यहाँ पे प्लस सेवन कर रहेंगे, यहाँ से यहाँ आने यानी कि वर्तमान तक पहुँचने में, और वर्तमान से फिर यहाँ जाने के लिए हम लोग कितना करेंगे, फिर प्लस सेवन करेंगे, ये करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो है हमारा जो डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा, बराबर है। तो हम लोगों को क्या करना है कि जो डिफरेंस वन है इसी के बराबर ये कितना है, ये चौदह के बराबर है। क्योंकि जब अगर समान डिफरेंस होता है तो ये हमारा दोनों को ऐड कर लेना है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमारा हो गया ये जो एक है जो डिफरेंस उसके बराबर कितना हो जाएगा, हमारा चौदह हो गया। जब ये समान होता है तब हम लोग इस प्रकार का इसे करते हैं। ये चार से पाँच, पाँच से छः, एक का डिफरेंस है, इसी कारण से ऐसे हुआ। तो हर बार हम लोगों का इस प्रकार से क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पे जो है समान डिफरेंस है, इसी कारण से ये एक बराबर चौदह हो गया। और ये जो है हमारा किसका निकालने के लिए कह रहा है, तो ये बी का निकालने के लिए कह रहा है। तो ये हमारा अनुपात में था, यानी कि एक के बराबर चौदह आया, तो चौदह के बराबर अब हम लोगों को बी में जाना है, तो बी यानी कि पचास, तो चौदह के साथ मतलब पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे, यानी चौदह इंटू पाँच कितना हो जाएगा, सतहत्तर। तो ये हमारा कब का है, ये सात वर्ष पूर्व का है, लेकिन हम लोग को वर्तमान में आना है। तो यहाँ से फिर हम लोग कितना जोड़ना था, यहाँ पे प्लस सेवन जोड़ना था, यानी कि सत्तर प्लस सेवन कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा सेवेंटी सेवन वर्ष। ये हो जाएगा हमारा किसका, तो बी का आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर डी देख सकते हैं यहाँ पर है। तो इसी से इस प्रकार से बन जाएगा। तो ये हमारा हो गया बी की वर्तमान आयु, ये हो गया। अब अगर हम लोग इसको पूरे तरीके से सोल्व करते हैं तो किस प्रकार सोल्व करते हैं, इसको भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो सात वर्ष पूर्व है यहाँ पे, सात वर्ष पूर्व, तो ए जो था, ए की आयु फोर एक्स और बी की जो आयु है वह फाइव एक्स है। तो अभी हम लोग यहाँ से वर्तमान में आते हैं, वर्तमान आयु क्या हो जाएगा, तो से फोर एक्स प्लस सेवन और फाइव एक्स प्लस सेवन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा ए का और ये हो गया हमारा बी का। लेकिन सात वर्ष के बाद कह रहा है यहाँ पर आप लोग देख लिए हैं, तो फिर से हम लोग यहाँ पे सात वर्ष के बाद आते हैं, सात वर्ष के बाद ये हो गया। ए का कितना हो जाएगा, तो four x plus seven plus seven और बी का हो जाएगा हमारा five x plus seven plus seven. तो इन दोनों का जो अनुपात है वो कितना होगा, यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन में, यहाँ पे आपको कह रहा है कि वे पाँच अनुपात छः के अनुपात में होंगी, ये कह रहा है। तो हम लोग यहाँ पे पाँच अनुपात ये बराबर में पाँच अनुपात छः कर देंगे, ये हो गया। अब इसको हम लोग को सोल्व कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ए का जो होगा फोर एक्स प्लस चौदह और यहाँ पे फाइव एक्स प्लस, अच्छा ये सॉरी यहाँ पे सेवन होगा तो फोर्टीन बराबर हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, ये हो गया। अब इसको हम लोग इधर सोल्व कर लेते हैं।
तो ये आपको मल्टीप्लाई करना है, छः चौका चौबीस एक्स प्लस चौदह छः चौरासी हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा पच्चीस एक्स प्लस सत्तर। अब देखिए ये इधर है, ये इधर है, इसको हम लोग सिंपली इस पार से उस पार कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग इसको ले जाते हैं तो ये एक्स बन जाएगा और ये इधर आता है तो ये हमारा चौदह आ गया ये, ठीक है। एक्स का वैल्यू यानी कि अनुपात में चौदह आया। अब हम लोगों को वर्तमान तक पहुंचना है, यानी वर्तमान यानी यहाँ पर और यहाँ पर। तो हम लोग को बी का निकालने के लिए कह रहा है, तो हम लोग यहाँ पे साफ साफ कर देंगे इसको। तो बी की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु क्या हो जाएगा, तो फाइव एक्स प्लस सेवन, तो ये हमारा हो गया five into fourteen plus seven, तो ये सत्तर प्लस सेवन यानी कि सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर, ये भी आ गया आप, सॉरी सेवेंटी सेवन वर्ष, ये हो गया। तो इस प्रकार से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी में है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो अगर यहीं पे आप लोगों को कर लेना था तो इसको इसी प्रकार से करना है। जब डिफरेंस देखेंगे दोनों में समान है तो हम लोगों को ऐड कर लेना है, उसके बाद में जिसका कर रहा है उसी हिसाब से मल्टीप्लाई करके इसको निकाल सकते हैं। तो ये हमारा जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका राइट आंसर हो गया seventy seven years. Question number सात को देखते हैं। यदि किसी वृत्त के केंद्र से बारह सेंटीमीटर की दूरी पर जीवा की लंबाई दस सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास है। ऑप्शन है तेरह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर, छब्बीस सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पे वृत्त कह रहा है तो हम लोग सबसे पहले वृत्त ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं। मान लीजिए एक वृत्त है, इसका केंद्र हो गया हमारा ओ, और बारह सेंटीमीटर की दूरी पर एक जीवा है। मान लेते हैं यहाँ से यहाँ ये जो है बारह सेंटीमीटर है, एक जीवा है, तो ये हमारा जीवा हो गया। आप लोगों को मैंने सारी चीज़ें बताई हुई हैं, पिछली वीडियो में जाकर के आप लोग देख सकते हैं, जहाँ पर आपका मैथ्स के प्लेलिस्ट बन जाएंगे, प्लेलिस्ट मिल जाएंगे वहाँ पर। तो ये बारह सेंटीमीटर हो गया और ये जो है दस सेंटीमीटर है, ये टोटल दस सेंटीमीटर है, लेकिन ये एक हिसाब से लंब का भी काम करती है, तो ये इसको दो भागों में बांटेगी, तो ये यहाँ से पाँच, ये यहाँ से पाँच, यानी कि ये पाँच सेंटीमीटर, ये पाँच सेंटीमीटर हो गया, दोनों तरफ पाँच पाँच सेंटीमीटर है। और व्यास निकालने के लिए कह रहा है तो हम लोग सबसे पहले त्रिज्या फाइंड आउट करना है, तो ये हमारा त्रिज्या हो जाता है, इधर भी आर हो जाता है, तो यहाँ भी हमारा आर हो जाएगा। अब यहाँ पे जो ट्रिपलेट है, ये मैंने आप लोग थोड़ी देर पहले ही बताया था, जो ट्रिपलेट होता है वो क्या होता है, यहाँ पाँच और बारह दिख रहा है, तो ये हमारा कितना होगा, ये तेरह हो जाएगा, पाँच बारह और तेरह। ये सिंपली यहाँ पे आप लोगों को साफ साफ दिख जाना चाहिए, दिख जाएगा भी, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आराम से। तो ये पाँच बारह, पाँच और बारह हो गया, तो ये कितना होगा हमारा तेरह हो जाएगा, यानी कि हम यहीं से सीधे सीधे कर सकते हैं आर बराबर तेरह। अब हम लोग को व्यास पूछ रहा है, तो व्यास जो क्या होता है, व्यास बराबर डी बराबर क्या होता है टू are, तो इसको दो गुना तेरह करेंगे तो हमारा तेरह गुना छब्बीस सेंटीमीटर ये यहीं से दिख जाएगा। तो ऑप्शन आपका जो है सी, ये राइट आंसर है। तो इसको आप इस प्रकार से भी आराम से बना सकते हैं जो ट्रिपलेट के अनुसार से, नहीं तो फिर समकोण त्रिभुज का जो है वो कर्ण, आधार और लंब के अनुसार से भी आप निकाल सकते हैं। तो किस प्रकार से निकाल सकते हैं, तो ये कर्ण स्क्वायर हो जाएगा हमारा कर्ण स्क्वायर बराबर हो जाएगा लंब का स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर प्लस बारह का, सॉरी यहाँ पे जो लंब हो गया हमारा बारह था और यहाँ पे ये पाँच का स्क्वायर हो जाएगा इसको, तो one forty four plus twenty five तो ये होगा वन सिक्सटी नाइन। अब कर्ण बराबर हम लोग इसको सिंपली वन सिक्सटी नाइन कर देंगे तो ये हमारा यहाँ से तेरह निकल जाएगा कर्ण, ये तेरह सेंटीमीटर निकल जाएगा। अब इसी को जब हम लोग दो गुना करते हैं, दो गुना तेरह, तो हमारा ये छब्बीस सेंटीमीटर निकल जाता है। ये इसका व्यास इस प्रकार से ये आगे बढ़ जाएगा, तो छब्बीस सेंटीमीटर ऑप्शन देख सकते हैं आप यहाँ ट्वेंटी सिक्स, तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा।